नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। तो UPSSSC की दो बड़ी परीक्षाएं जो बहुत दिनों से जिसके बारे में अनिश्चितता फैली हुई थी कि ये एग्जाम्स कब होंगे, विधान भवन रक्षक वन रक्षक परीक्षा जो 2016 में फॉर्म इसका भरा गया था दिसंबर में, और UPSSSC की ग्राम पंचायत एवं ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा, दोनों की आज डेट आयोग द्वारा जो है ऑफिशियली जारी कर दी गई है। आप सभी ने डेट देख ली होगी और मैंने आपको स्ट्रेटजी, सिलेबस इत्यादि, क्या बुक्स पढ़नी है, कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं, ये सब मैं आपको पहले भी डिटेल में बता चुका हूँ। इस वीडियो में हम केवल विधान भवन रक्षक वन रक्षक परीक्षा 2016 की जो 2 दिसंबर 2018 को प्रस्तावित है उसकी बात करेंगे। मैं आप लोगों से थोड़ा सा ये जानना चाहता हूँ कि आप लोगों ने कितने लोगों ने ये फॉर्म भरा था और आप कमेंट में ये मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप में से कौन लोगों ने फॉर्म भरा था जो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं इसका। और आगे मैं इसमें डिस्कस करने जा रहा हूँ इसका पाठ्यक्रम क्या है, उसके लिए क्या किया जाए, किस तरह से पढ़ा जाए, क्योंकि काफ़ी पहले ये Notification आया था तो हो सकता है आप लोग के पास से Notification भी मिस हो गया हो, लेकिन मैं आपको Notification भी दे दे रहा हूँ। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है उसका Google Drive का लिंक है Notification का, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और ब्रीफ में मैं सिलेबस पे डिस्कस कर देता हूं आपके साथ जो है, आपको जिससे ये पता चल जाए कि आपको जो है इसकी पढ़ाई कैसे करनी है और किस स्तर की करनी है। तो ये तो आपके सामने जो है ये ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम विकास अधिकारी की परीक्षा की जो है डेट है जो 22 और 23 तारीख है दिसंबर में, और ये दो पालियों में होगी, सुबह और शाम की पालियों में। और ऑफलाइन या ऑनलाइन के बारे में इसमें कुछ नहीं लिखा है, इसलिए आप इसको अभी जो है ऑफलाइन ही मान के चलिए। और ये Notification है विधान भवन रक्षक और वन रक्षक सामान्य चयन परीक्षा 2016 का, जो 2 दिसंबर 2018 को प्रस्तावित है, 10 बजे से 12 बजे के बीच में और शाम को 3 से 5 बजे में, यानी ये भी दो शिफ्ट में होगा, बस ये एक दिन पर होगा। तो ये इसका Notification था, विज्ञापन संख्या 24, और बाकी सब चीज़ें पुरानी है, इसमें ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। जिन्होंने भी फॉर्म भरा है वो आप इसके बारे में जानते होंगे। Notification आपके पास नहीं है तो आप देख सकते हैं इसको। तो इसमें विधान भवन रक्षक के जो है जिसकी ग्रेड पे 2000 है, इसके 44 पद थे। और उसी तरह से वन रक्षक के लिए जिसकी ग्रेड पे 1900 है, इसका जो है 620 पद कुल थे। तो इस प्रकार 664 पदों का विज्ञापन इसमें निकला था। और इसमें तमाम चीज़ें और थीं जो आपके सामने हैं, आप Notification में डिटेल में पढ़ लीजिएगा, उस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि अब फॉर्म भरे जा चुके हैं। और इसमें जो है अनिवार्य शैक्षिक अर्हता जो थी विधान भवन रक्षक की और वन रक्षक की, वो माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष कोई प्राप्त परीक्षा, और इसमें किसी तरह का ट्रिपल सी इत्यादि उस समय नहीं मांगा गया था। और इसमें खास बात यह है कि इसमें इंटरव्यू भी होना है, क्योंकि उस समय तक इंटरव्यू लागू था और Notification में चूंकि साथ में आया था ये, तो इस स्तर पर Notification में बदलाव नहीं किया जा सकता है। इसमें इंटरव्यू भी होगा, पहले चरण में लिखित परीक्षा होगी, उसके बाद इंटरव्यू होगा। तो आगे देखते हैं इसमें, और इसके लिए कुछ शारीरिक मानदंड निर्धारित किए गए थे कि इसमें ऊंचाई, लंबाई, सीने का पूरा जो है विवरण, तो वो सब जो है आपने फॉर्म भरने से पहले ही देखा होगा। ये महिला और पुरुष के लिए था कि फॉर्म भरने से पहले ही आप इसको देख लेते, देख लीजिए और उसको तभी फॉर्म भरिए। ये ऐसा उसमें फॉर्म में लास्ट में लिखा भी था, क्योंकि ये एक अनिवार्य अर्हता है, अगर इतना नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली जो है अभ्यर्थन आपका जो है निरस्त हो जाएगा। तो अब हम सीधे आगे बात करते हैं, इसके सिलेबस पे बात करते हैं कि इसमें सिलेबस किस तरह का है। ये सब आप इसको पाउस करके पढ़ भी सकते हैं, मैंने जो है इसलिए मैं इसको एक एक स्लाइड को मूव भी कर रहा हूँ। अब सीधे बात करते हैं सिलेबस। तो विधान भवन रक्षक और वन रक्षक का जो पाठ्यक्रम है और वीडियो का जो पाठ्यक्रम है, इसमें लगभग लगभग समानता है, थोड़ा सा डिफरेंस है। वो डिफरेंस ये है कि इसमें भाग एक जो हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता है, इसमें प्रश्नों की संख्या 80 रखी गई है और उस समय तक कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं थी, इसलिए अभी भी निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होगी। दूसरी चीज़ सामान्य जानकारी यानी जीके, इसमें 50 प्रश्न जैसे आपका जो है ग्राम विकास अधिकारी का सिलेबस है, और रीजनिंग 50 क्वेश्चन, सीधे सीधे इस तरह से ये मिला के 80 क्वेश्चन हो जाते हैं। और इसमें हिंदी में हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता की बात की गई है। तो इसमें से आपने जो अभी रिसेंटली युवा विकास कल्याण अधिकारी का सिलेबस था, उसमें भी उसका शीर्षक था हिंदी परिज्ञान और लेखन योग्यता, तो लगभग वैसा ही पाठ्यक्रम फॉलो होगा। पाठ्यक्रम में और वीडियो के पाठ्यक्रम में थोड़ा सा अंतर ये हो जाएगा कि लेखन योग्यता के अंतर्गत इसमें पत्र लेखन से संबंधित क्वेश्चन, वर्तनी वाक्य शुद्धि, ये तो उसमें भी है, और हिंदी परिज्ञान का मतलब ही होता है हिंदी के लिए अवेयरनेस, तो लगभग लगभग सब कुछ सेम है। और इसके बारे में जो मैंने आपके लिए युवा कल्याण अधिकारी के लिए जो हिंदी की पूरी सीरीज बनाई थी, अभी उसको मैंने कंबाइ कंबाइंड करके भी अपलोड किया है। सुपर सीरीज फोल्ड जो प्लेलिस्ट है अपने चैनल पर, उसमें आप चले जाइए और UPSSSC Hindi series previous year questions की और प्लस मॉडल पेपर सीरीज दोनों को आप पूरा देख सकते हैं। जो भी लोग इसको देने जा रहे हैं तो आपको एक आइडिया लग जाएगा क्वेश्चंस की कि जो है हिंदी परिज्ञान और इससे संबंधित प्रश्न किस प्रकार आते हैं। फिर इसमें अगला चरण क्या है, साक्षात्कार है, जिसके लिए 20 नंबर निर्धारित हैं। इस प्रकार से ये 200 नंबर का कुल पेपर है। उसके बाद इसमें एक और चरण है। पहले आप हिंदी परिज्ञान और इसका जो है हम स्तर देख लेते हैं। तो इसमें हिंदी भाषा का ज्ञान, समझ एवं लेखन योग्यता संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। ये प्रश्न उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा अथवा समकक्ष परीक्षा के स्तर का होगा। तो जैसे जैसे जो UPSSSC का टिपिकल लैंग्वेज है सभी परीक्षाओं का लगभग सेम वही लिखा हुआ है, कोई अंतर नहीं है। और जीके में भी वही बातें लिखी हैं जो वीडियो के एग्ज़ाम के लिए बता बताई गई थी और उससे पहले युवा कल्याण अधिकारी के पेपर के लिए बताई गई थी। रीजनिंग में भी सेम उसी तरह से जो है दिया गया है, उसको डिफाइन किया गया है। तो सिलेबस जो है पंचानवे परसेंट जो है सेम है, वीडियो से आपका सिलेबस बिल्कुल मेल खाता है। इसमें जो लोग भी देने जा रहे हैं तो इसमें कोई भी जो है चिंता की बात नहीं है। उसी पैटर्न पर तैयारी करिए, जो मैं वीडियोस डाल रहा हूँ उसको रेगुलर फॉलो करते रहिए। और वीडियोस के लिए, वीडियो परीक्षा के लिए जो मैंने आ, अभी रिसेंटली जो है एक पूरा detailed syllabus wise topic wise video बनाया था, उसको आप देख लीजिए। उससे आपको आइडिया लग जाएगा कौन सी बुक्स पढ़नी है और क्या उसमें इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनको पढ़ना ज़रूरी है। बाकी इसमें भी शारीरिक दक्षता परीक्षण जो है अहरकारी प्रकृति की है, जैसा कि जो है युवा विकास कल्याण अधिकारी में के उसमें था, और उसमें इसका जो है श्रेष्ठता सूची यानी मेरिट लिस्ट पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यानी अहरकारी है, पास करना ज़रूरी है, मिनिमम जो क्राइटेरिया उसमें रखा गया है, और उसका जो है मेरिट में कुछ नहीं जुड़ना है, लेकिन उसको पास करना आवश्यक है। तो ये सब रही इसकी बातें। बाकी जो लोग वीडियो का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके बारे में बात ये करनी है कि जो उनके उनको अब समय मिल गया है। जो मैंने सिलेबस आप लोग को बताया था और जो स्ट्रेटजी बताई थी, बुक्स बताई थी, अभी आपके पास 60 दिन का समय है, आप बहुत अच्छे से उसकी तैयारी करिए। और मैंने पहले भी आपसे जो है एक पेड टेस्ट सीरीज की चर्चा की थी, जो अकॉर्डिंग टू सिलेबस है, उसकी मैं परसों अनाउंसमेंट करूंगा। परसों शाम को जो है एक वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा कि क्या प्रोसीजर है, कैसे क्या करना है। और उसके अलावा चैनल पर जो है जैसे ग्राम समाज है, ग्राम विकास की योजनाएं हैं, जो टॉपिक जो है वीडियो में आपको नहीं मिल रहे हैं, मैं कमेंट आप लोग के पढ़ता रहता हूं, वो सब मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं। उसके लिए आप बिल्कुल चिंता मत करिए, मैं आपका पूरा साथ दूंगा, अंत तक साथ दूंगा। आपकी कोई भी समस्या होगी उसका मैं समाधान जितना मेरे बस में है वो मैं करूंगा जो है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। मुझे कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि वन रक्षक का एग्ज़ाम कौन-कौन लोग देंगे, किन लोगों ने भरा था। नमस्कार, धन्यवाद।